Hello guys, आप सबका स्वागत है आपके फेवरेट reaction चैनल में और आज हम लेके आए हैं LOST Movie का रिव्यू। एंड ये मूवी लॉस्ट नहीं हुई है, लेकिन इसको देख के आप जरूर लॉस्ट हो जाओगे because ये मूवी बहुत ही ज्यादा कमाल की है। लाइक स्टार्टिंग से ही ऐसा होता है कि आप मूवी में पूरी तरीके से घुस जाते हो एंड आपको उससे कहीं से बाहर निकलने का मन नहीं करता है। कई बार ऐसा होता है ना, लाइक अब अब ओटीटी पे अगर हम मूवी देख रहे होते हैं तो हमारा मन करता है चलो यार स्किप मार लेते हैं, स्किप मार लेते हैं। लेकिन ये एक मूवी थी जिसमें मेरा स्किप मारने का मन ही नहीं किया है और गलती से अगर मेरा हाथ दब गया तो मैं वापस जाके देखता हूँ कि वो सीन में क्या चल रहा है, because इतनी इंटेंसिटी के साथ पूरा ये थ्रिलर को बनाया गया है ना कि आपको देखने में बहुत मजा आएगा। एंड जो एक थ्रिलर में लोगों को पसंद है कि न्यूज़ रिपोर्टिंग होनी चाहिए, पॉलिटिशियंस होने चाहिए एंड साथ में ये चीज़ होनी चाहिए, कुछ ना कुछ एक रियल इंटेंट होनी चाहिए। और जब आप ये समझते हैं कि एक रियल स्टोरी के ऊपर बेस्ड है तो आपका अटेंशन कहीं हिलने का मतलब ही नहीं, because आपको होता है कि भाई क्या असल में हुआ होगा और ऐसा क्या निकल के आया होगा। और आपको कहीं ना कहीं ये लास्ट में मूवी एक थोड़ी सैड एंडिंग भी देती है और थोड़ी खुशी भी देती है, दोनों चीज़ें आपको पकड़ा के जाएगी क्योंकि इस मूवी में सब कुछ है। और जहां तक बात करें इस मूवी के एक्टर्स की तो यामी गौतम ने तो कमाल कर दिया है यार, क्योंकि उनकी हमने सटल वैसे देखा जाता है एक्टिंग बहुत मूवीज में देखी हुई है, लेकिन इस मूवी में वो बहुत सही तरीके से आती हैं। और जिस तरीके से लाइक एक न्यूज़ रिपोर्टर है और वो एक बड़े लाइक पॉलिटिशियन के खिलाफ जा रही हैं तो उनको ऑफकोर्स बहुत थ्रेट्स आते हैं। तो जिस तरीके से वो थ्रेट्स को हैंडल करती है ना, एक बहुत जेन्युइन फील आता है। क्योंकि मैंने बहुत मूवीज में देखा हुआ है कि एकदम ही ओवर दिलेर बन जाते हैं कि नहीं अच्छा भाई हमें तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, कुछ भी बोल लो, हम तो बिल्कुल सत्यवादी हैं, हमने सोच लिया तो हम करके दिखाएंगे। जबकि वैसा नहीं होता है। इवन दो आपने एक सच की राह चूज़ की होती है, लेकिन अगर आपको आपकी आपकी फैमिली पे थ्रेट्स आते हैं तो आपको प्रॉब्लम होती है। और वो चीज़ यहाँ पे यामी गौतम ने बहुत अच्छे से दिखाई है, जिससे आपको उनसे एक बहुत अटैचमेंट भी होती है और पूरी मूवी में आप उनके अराउंड ही रिवॉल्व कर रहे होते हो। लेकिन लेकिन मैं कहना चाहूँगा यामी गौतम को सॉरी, because वो मेरी फेवरेट एक्टर नहीं थी इस मूवी के। इस मूवी के मेरे थे पंकज कपूर। वाह, कमाल का काम किया है उन्होंने। वो उनके नाना का रोल निभा रहे थे एंड उनकी जो रिलेशनशिप थी ना यामी गौतम के साथ वो बहुत ही शानदार थी। जिस तरीके से वो यामी गौतम को हर टाइम पे मजाक के साथ या किसी ना किसी तरीके से पुल अप करते थे या उनको कुछ समझा के चले जाते थे। एंड यामी गौतम भी बहुत स्मार्टली उसको लेती भी थी एंड वो समझने की ट्राई भी करती थी। लाइक जैसे उनको भी बहुत बार थ्रेट्स आ रहे थे, लेकिन वो अलग तरीके से यामी गौतम को डिस्क्राइब करते थे और वो उनको समझने की कोशिश करती रहती थी। लेकिन उनका मेनली ये रोल था कि एक वो बहुत इंपॉर्टेंट पिलर थे यामी गौतम की लाइफ में, because यामी गौतम कहीं ना कहीं हर बार अपने मोटिव में इतनी फोकस रहती थी कि उनको कोई ना कोई सहारा चाहिए था जो उनको पता नहीं था, लेकिन वो उनका सहारा उनके नाना बन के रहते थे। लाइक ये मूवी एक ऐसी थी ना जिसने मेरे को इतना ज़्यादा अच्छा फील कराया था कि यार कितनी बढ़िया रिलेशनशिप है इन दोनों की। और जहाँ तक हम इस मूवी की डायरेक्शन और स्क्रीन प्ले की बात करें तो हर फाइन डिटेल्स पे ध्यान दिया गया और कोशिश की गई है कि इस मूवी को जितना रियल हो सके उतना ज़्यादा रखा जाए। लाइक ये भी नहीं हुआ है कि बहुत ज़्यादा आपको लग रहा है कि यार ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया, इतना तो लोग नहीं करते हैं। ऑफकोर्स पुलिस का डर होता है, सबका डर होता है, वो भी ध्यान रखा गया है। और ये भी नहीं कि एमएलएस खुले छूटे हुए हैं और वो कुछ भी कर रहे हैं। और साथ में ये है कि सामने वाला भी बहुत समझदारी के साथ काम कर रहा है एंड धीरे धीरे चीज़ों को ले रहा है और समझ के जा रहा है। लेकिन आप पूरी मूवी में इतना घुसे रहेंगे because आपको होगा ये कौन सा कैरेक्टर आया है, ये क्या कर रहा है और इस तरीके से क्या हुआ, और लास्ट तक आपको पता नहीं चलेगा ये थ्रिल आपको कहाँ लेके जाने वाला है। ये मूवी काफ़ी बार जो है साइलेंटली बहुत सारे रिलेशनशिप्स का आपको बहुत एक अच्छी सीख दे के चली जाती है। लाइक अब जो नाना और धोती की रिलेशनशिप होती है उसके बारे में होगी, और साथ में देखा जाए तो कहीं ना कहीं जो उनकी खुद की एक कपल की रिलेशनशिप थी उसके बारे में होगी, और जो बाकी कैरेक्टर्स की भी रिलेशनशिप्स है उनसे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि कैसे वो कैरी करते हैं और क्या चीज़ें वो नहीं करते जो आपको ध्यान रखनी चाहिए, और उससे आप बहुत चीज़ें सीख पाते हैं। एंड एक सीन जो है जिसके बारे में आपको बताना चाहूँगा, शायद वो स्पॉइलर तो नहीं होगा, पर Yami Gautam लिफ्ट के अंदर होती है एंड उसके साथ कुछ ऐसा होता है ना कि आपको देख के एक बार आपके हाथ कांप जाते हैं और ये क्या हो रहा है आप वो सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। तो लाइक जैसी उनकी पूरी सिचुएशन चलती है, उनके जैसे फादर मदर के साथ रिलेशनशिप है, सब चीज़ को बहुत अच्छे से यहाँ पे ध्यान दिया गया है। मैंने जब ZEE5 के ऊपर ये मूवी चालू की थी मेरे को नहीं पता था इतनी कमाल की ये मूवी निकलने वाली है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा यार इस वीकेंड अगर आप फ्री हो तो आप ये मूवी अपने घर पे जरूर देखना और ज़रूर कोशिश करना कि इसको आराम से बैठ के एक साथ देखो, क्योंकि ये मूवी डिजर्व करती है। और यार ये कमाल की मूवी है ये। तो आप कमेंट्स में भी हमें ज़रूर बताइएगा अगर आपने ये मूवी देखी है तो कि आपको ये मूवी कैसी लगी, और हम लोग एक दूसरे को साथ शेयर जरूर करेंगे कि क्या हमारे एक दूसरे के रिव्यू रहे हैं। बाकी मेरे हिसाब से तो फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार है, आपको ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए। जाओ और ZEE5 पे जाके मूवी चेकआउट करो।